नमस्कार दोस्तों मैं आज आज concept of cell लेकर के आप रोगों के सामरे उपस्थेत हुई हूई हूँ cell के बारे में हम सभी जानते हैं कि cell सबसे पहले में cell की परिभाशा पताना चाहूँगी कि cell है क्या तो कोशिकान जो है वो जीवन की आधार भूत, क्रियात्म यूंग, सर्दर्शात्म की नहीं है मतलब it is a cell is a basic functional and structural unit of life जिस प्रकार से मकान को बनाने के लिए इट्यूप की आवशकता होती है उसी प्रकार से किसी भी जीव का शलीर छोटी-छोटी इकारियों से मिलके बना है जिसको हम कोशिका प्याते हैं अब अगर हम कोशिकाओं के आधार पर जीव को बाटे तो ये दो प्रकार के उस्ते होते हैं चलते हिए चलते हैं कि कटी ही प्रकार से डाटे हैं कब की खोज कब हुई और किस ने की तो ओशिकाओं की खोज सर्वपर्थम 1665 में रॉबर्ट हूप नामक साइंटिस्ट ने की थी और ये ओशिकाओं की खोज भी तबी समभ वो पाई जबकि माइक्रोस्कोप का इंवेंशन वो पाजा और उन्हों ने इसे सर्वपर्थम कॉर आप लोग अगर पहले शीशियों में हुमेपाथिक की दवाईया करती थी गोलियों वाली दवाईया मुझे याद है उस पर ठकन लगा होता था तो उसमें उन्होंने देखा जो की छूटी-छूटी कोट्री नोमा समरशनाओं के रुख में माइक्रोसोप के दरा देखी त और यही से इसका नाम सेल पड़ा है तो अगर हम पूरी कोशिका सी बात करें तो कोशिका अलग अलग आकार की होती है और और अगर हम बात करें तो यह इनको हम दो ग्रूप में रप सकते हैं एक ग्रूप होता है प्रो करियोंटिक कोशिकाओं का और दूसरा होता है यू कर कोशिकाओं का तो प्रो यानि की प्रिमिटिव यानि की आर्दे आर्दे यानि जो पुरानी प्रकार की जो कोशिकाओं होती है वो और केरियों का मतलब होता है नुकलियस या केंद्र यू ता मतलब न्यू न्यू यानि की नया अब यह बोग प्रो केरियोटिक कोशिकाओं इ άλаться चाहते हैं इसमें होता क्या है कि इस प्रोकरियोर्टिक से लो है वो होता है जो होता है जैन्नक के जिली के ही होता है बदिक नूपलियस के ऊपरकोई इसमें हम मनुश्य को रखते हैं तिल चट्टा को रह सकते हैं अमीबाव डामिशन इस जिदनी भी प्रकार की कोशी नहीं प्रोकेरियोट्स एक कोशी की यह सब यूकेरियोट्स के अंदर आते हैं वही निक्लियर मेंबनेंट के द्वारा होता है वही निक्लियर मेंबनेंट इसको सैटोप्लास और दुस्रे सेल और गरेस्व कोशी छोटी होती है जन्तु कोशिकाओं में और पादप कोशिकाओं में देखती काई बड़ी होती है और मेजर डिफ्रेंस इन दोनों में यह होता है कि जुन्तु कोशिकह और पादक दोनों के चारो और जो प्लास्मा मेंब्रेन यानिकी कि प्लास्मा मेंब्रेन पाई जाती है यह होगी फिर्वू पादक पुलिए यह चारो तल्फ सेलते यह एक मुटी बिंती भी होती है जो इनको बाउर के बादवर्ण से इनका पंज बारत होते हैं वो उन से ही रक्षा करती है। पाधप कोशि कांगो की guar है उसके बात से कोशिकांगे जो च्होंटे-च्पी तरह नैं ज्था जैसे हमारे श्रीश मेरा बहुता सारे अंग है उस्सी कोशिकांगे बिले भी होतेनंare थम्हीं काउने छोटे-छोटे भांग यह सारा इसमें सल और्गनेस होते हैं उसके बाद से इनके अंदर एक द्रव भी पाया जाता है जिसको हम दो भाग में बाढ़ सकते हैं उसको हम दो भाग में बाढ़ते हैं एक होता है केंद्रग द्रव जो केंद्र के अंदर पाया जाने वाला फ्लुइड है उसको हम केंद् जो चैन्टराघिक जिल्दी और हुषय नमगें के बीच में जो फ्रूट्थ भाई राता है उसको हम साइ्टोप्लाज्म कहते हैं, कैन्टराघिक और कोशा द्रभ हम मिलकर के स्ट्रूट्प्लाज्म पनाते हैं। जिसको हिंदी में हम प्रोटप्लासम को जीवद्रव कहते हैं जैसे हम जीवन का भौतिक आधार बतार आधार और उसके बात हम चले तो सेल के बाद सेल जब और मिलती है यहां परखाल करते हैं। टिšू से और ह姆यल से ऑर्गन सेस्टम और और मिलकर पूरी बॉडी का निर्मार करते हैं। यहां पर नीली हरी शेवार और जिवानू की बात हुई इसी में एक और चीज़ आती है वाइरस वाइरस यानि विशानू अभी हम लोग इस समय एक त्रासती को जेल भी रहे हैं जो कोरोना वाइरस के नाम से जिसको हम जान रहे हैं तो यह जो वाइरस होते हैं इनको सजीव और निल्जीव के बीच की कड़ी कहा गया है देया कनेक्टिंग लिंक विड्विन नॉन लिमिन लिमिन क्योंकि जब यह शरीर के बाहर होते हैं तो यह निल्जीव की बाती रेक्ट करते हैं किसी कड़ की बाती लेकिन जब शरीर के अंदर जाते हैं किसी सजीव के अंदर करते हैं तो यह ज़स्ट लाइक लिविंग और्गनिजम के रूप में बीएव करने लगते हैं ये इनके अंदर भी डीन ने आरने के द्वारा जैंटिक मेटेरियल होता है जिसके द्वारा ये रेप्लिकेशन करते हैं उन्हीं शक्ति बढ़ाते हैं और आगे भी हम लोग इस